हलो दोस्तो मैं हूँ संतोष कुमार और आप देख रहे हैं टेकनिकल न्यूस कैस्टिंदी चैनल इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो आजब में एक फोल्डेबुल और फ्लेक्सेबल डेस्टॉप स्टैंड इसका अन्बॉक्सिंग करेंगे और डेमो भी देखेंगे और इस टैंड का अप्लिकेशन क्या है इस वीडियो में देखेंगे वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रस कर दीजिए पास में जो घंटी बटने बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करू तुरंत आप तक नुट स्वियेशन आ जाएगा तो चलिए देखते हैं तो दोसों बॉक्स के कंटेंट से देखते हैं तो एक ब्राकेट एक लैंप और एक बॉलेट एक फ्लेक्सिबल फोलडेबल डेस्क माउंट यानि की टेबल माउंट स्टैंड है अब इसकी परपस देखते हैं तो आप इस टान में स्मार्टफून को एटेज करके वीडियो फोटोग्राफी, लाइब स्ट्रीम, वीडियो कॉंफरेंस, आनलाइन क्लास, वीडियो कॉल, सेल्फिस, ग्रूब फोटोस और टेबल टॉप फोटोग्राफी और वीडियो ग्राफी भी ले सकते हैं सिर्फ स्मार्टफोन ही नहीं है, आप स्टार में वेबकैम, रिंग लाइट, मिनी फ्लैस लाइट, टैब, एक्शन केमरा, गोप्रो, माइक्रोफोन, वोइस रेकॉर्डर, इस तरह का जो लाइट वेड चीजे जिसमें ट्राइपोर माउंट करने की प्रोविजन होता है, उस यहां से लेके यहां तक यह प्लास्टिक से बना हुआ है, इस जोइन के उपर आप एक नॉप देख पर है, यह है लोकिंग सिस्टम और इस तरब भी आप देख सकते हैं, इस जोइन के उपर भी एक लोकिंग सिस्टम दिया गया है, आप इस ट्यूब यानिक पाइप को 180 ड पोजिशने वहाँ पे सेट करके इसको यहाँ पे लॉक कर सकते हैं ठीक उसी तरह इस ट्यूब में भी आप उस तरह लॉक कर सकते हैं 180 डिग्री एंगिल में सेट करके और इस ट्यूब को आप 30 डिग्री में रोटेट करके भी एक पोजिशन सेट कर सकते हैं उसके लिए यह बना हुआ है आप चाहे तो इस tube को यहां से detach भी कर सकते हैं इसको loose करके और यहां पर दिखिए एक connector दिया गया है यह भी metal से बना हुआ है और इस connector के ऊपर एक cap देख पर हैं इसको अगर open कर देते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह है 1 4th इंच का screw इसके ऊपर जो ball head आपको दिया गया है यहां पर आप देख सकतें यह जो ball head है इसको भी आप 30 degree में adjust कर सकते हैं यहां पर locking system दिया गया है तो इस ball head को आप यहां पर fix कर सकते हैं इसदरा और इसके उपर आप device को attach करके इसको use कर सकते हैं आप चाहे तो इस ball head को easily remove भी कर सकते हैं इस तरह opposite direction में rotate करके इस bracket के दूसरे end पे नीचे यहाँ पे और एक चीज भी आप देख पर हैं यह भी metal से बना हुआ है यह जो चीजे जो clamp आपको दिया गये वहाँ पे fix करने के लिए अब इस clamp को देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह clamp भी metal से बना हुआ है और इसका जो width है यह 4.5 cm है अगर आपका table का thickness 4.5 या उससे कम है तो आप इसको use कर सकते हैं और यहाँ पे दिखिए एक rubber mat जैसा दिया गया है पैट दिया गया है टेबल में scratches ना आने के लिए और जब आप इसको टेबल में fix करेंगे तो वहाँ पे tight and loose करने के लिए यह mechanism यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे दिखिए और एक चीज भी आप देख सकते हैं यहाँ पे और एक lock भी दिया गया है जब आप इस bracket को यहाँ पे इस तरह fix करेंगे तो tight करने के लिए यह locking system यहाँ पे दिया गया है इस तरह आप यहां पे tight भी कर सकते हैं और इसको loose करके इस bracket को आप rotate करके angle set कर सकते हैं जब आप इसको remove करना चाहते हैं तो इसको थोड़ा loose करके इस तरह इस bracket को remove भी कर सकते हैं तो इसका जो total weight है यानि कि bracket, clamp और ball head मिला के लगबग 435 gram से मैंने इसको amazon पे 2400 रूपिस में purchase किया था, कभी-कभी इसका जो price है वो up and down भी होते हैं तो चलिए अब हम इसका एक छोटा सा demo भी देखते हैं तो दोस्तों आप यहां पे मेरे table को देख पर हैं, इस table का edge है यहां पे हम इस clamp को fix करेंगे तो इस table का जो thickness है, वो इस clamp का जो width है उसके अंदर है, तो इस clamp को मैं easily यहां पे fix कर पाऊँगा और इस clamp में देखिए जो hole आप देख पर हैं, इस hole पे हम इस foldable tube को attach करेंगे यहां पे तो पहले हम इस clamp को इस table में इस तरह fix कर लेते हैं और नीचे tight करने के लिए जो knob दिया गया है, उससे हम यहां पे इसको tight कर लेते हैं अब आप यहां पे देख पर हैं, यह clamp stable के साथ properly fix हो चुका है अब इस foldable bracket को लेते हैं, और यहां पे जो चीज आप देख पर हैं, उसको हम इस hole पे attach करेंगे इस तरह अब इसको tight करने के लिए जो knob आप यहां पे देख पर हैं, इससे हम इसको tight कर देते हैं तो यह जो tube है, इस clamp के साथ properly attach हो चुका है यहां पे अब इसमें जो second pipe है, middle pipe इसका setup कर लेते हैं, इस second pipe को हम इस तरह उपर उठा के इस second pipe को यहां पे tight कर लेते हैं पहले और यहां पे जो दूसरा lock है, उसको भी हम यहां पे tight कर देते हैं अब यहां पे दिखिए जो third pipe इसका भी setup कर लेते हैं, इसको इस तरह उपर उठा के यहां पे straight में रखते हुए, इसको lock कर देते हैं, और यहां पे इसका जो दूसरा lock है इसको भी हम tight कर देते हैं और यहाँ पे देखिए जो ball head दिया गया है इस ball head को यहाँ पे attach कर लेते हैं तो यह है इसका straight position यहाँ पे device को attach करने से पहले आप इस setup को properly check कर लीजिए आप properly सही तरीके से tight किये की नहीं वरना जो device है वो नीचे गिरने के भी chances होते हैं इसलिए आप properly पहले से ही अच्छे तरी से check कर लीजिए तो यहाँ पे मेरा एक smartphone है तो इसको मैं यहाँ पे attach करना चाहता हूँ smartphone को attach करने के लिए आपको इस तरह की एक mobile order की जरूरत होती है आप इस तरह की चीज अलग सा purchase कर सकते हैं तो इसमें मैं smartphone को fix करके यहाँ पे attach करता हूँ तो इस तरह आप इसको set करके photo या video shoot कर सकते हैं अगर आप इसका angle और direction चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे क्यूंकि यह जो rod है यह 360 degree तक rotating हो ले तो यहाँ पे जो clamp है उस clamp के पास जो lock है उस lock को थोड़ा आप lose कर देंगे तो इस pipe को आप इस तरह rotate करके direction चेंज कर पाएंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह अगर आप इसको रखके यूज करना चाहते हैं तो कर पाएंगे अगर आप इसको इस तरह रखके यूज़ करना चाते हैं तो कर पाएंगे अगर आप इसको इस पोजिशन पे रखके यूज़ करना चाते हैं तो कर पाएंगे इस तरह आपका जो requirement direction या position है वो set करके यहाँ पे जो lock है उसको tight करके आप उस position या direction को use कर सकते हैं अब इसका जो maximum height है वो भी हम यहाँ पे check करके देखते हैं उसके लिए यहाँ पे मेरा scale है 30 cm का scale है उसको अगर मैं यहाँ पे रखके measure करता हूँ तो आप अंदाजा लगा सकते हैं इसका height यह approximately 60 cm तक है इसका height अब यहाँ पे जो top position पे जो pipe है सिर्फ उसका direction और position change करके देखते हैं उसके लिए यहाँ पे इस top position का जो lock है उसको हम थोड़ा यहाँ पे lose कर देते हैं और देखिए इस तरह आप इसको change कर सकते हैं इस direction में भी आप इसको use कर सकते हैं और इस pipe का direction भी हम change कर सकते हैं क्योंकि pipe का जो lock है यहाँ पे आप देख सकते हैं और एक lock है इसको थोड़ा आप इस तरह loose करके इसका position भी आप set कर सकते हैं इस तरह भी आप इसको use कर सकते हैं और यहाँ पे फिर से lock करके आप इस position को set करके इस lock को भी हम tight कर देते हैं यहाँ पे और इस तरह भी आप इसको use कर सकते हैं, अगर आप इसका angle और भी change कर Natur तो वो भी आप कर पाएंगे यहाँ पे जो lock है फिर से lose करके इस angle पे भी आप इसको set कर पाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं और भी आप angle change तो भी आप कर पायंगे इस तरह भी आप रख के यूज़ कर सकते हैं और इस inhale पे भी आप रख के यूज़ कर सकते हैं आपका जो रिकौार्मेंट इसको हम यूज करके एसको अलग-अलग direction, angle या position में set करके भी देखते हैं उसके लिए यह जो center pipe है उसका lock यहाँ पर है उसको हम थोड़ा lose कर देते हैं यहाँ पर और इसका direction इस तरह change करके देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप इस direction पे रखके यूज़ करना चाहते हैं तो कर पाएंगे टेबल के ऊपर वीडियो या फोटो शुट कर सकते हैं और भी आप इसका angle चेंज करना चाहते हैं तो वह भी आप कर पाएंगे तो यहाँ पे देखिए मैं इस angle पे इसको set कर दिया और यहाँ पे इसको lock कर दिया तो आप देख सकते हैं इस position पे भी आप यूज़ कर सकते हैं और भी आप इसका angle चेंज करना चाहते हैं तो इस lock को थोड़ा loose कर दीजे और इस तरह आप यहाँ पे tight करके इस angle पे भी आप इसको use कर सकते हैं और इस pipe का जो direction है वो भी आप change कर पाएंगे जो दूसरा lock है इस pipe का lock उसको थोड़ा आप loose कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह आप अलग-अलग position set कर सकते हैं यहाँ पे इस तरह set करके आप इसको use कर सकते हैं जो भी position set करेंगे तो वहाँ पे जो lock है उसको तुरंद tight कर दीजिए ताकि जो device से वो damage ना हो सके तो फिर से हम इसको उपर उठा के straight रख लेते हैं यहाँ पे आप इसका height reduce करना चाते हैं कम करना चाते हैं तो वह भी कर पाएंगे इन दोनों pipe में से किसी भी एक pipe को आप detach यानि की remove कर सकते हैं तो यहाँ पे हम बीच में जो pipe है उसको remove कर देंगे तो उसके लिए मैं यहाँ पे इस बीच में जो pipe है उस lock को यहाँ पे open करता हूँ और इस दूसरा जो lock है उसको भी मैं यहाँ पे lose कर देता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और यहाँ पे जो उपर का जो pipe है टॉप pipe उसको में रखके इस दूसरा जो middle pipe है उसको यहाँ पे remove कर रहा हूँ उसके लिए यहाँ पे बीच में जो locking system है pipe का उसको थोड़ा आप lose कर दीजिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह detach हो चुका है अब बीच का जो pipe है center pipe उसको हम side में रख देते हैं और इस first pipe को यह जो bottom pipe है उसके उपर इस तरह attach कर देते हैं और यहाँ पे यह जो lock है इसको tight कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका height कम हो गया है आप सिर्फ इन दोनों pipe के साथ भी आप इसको use कर सकते हैं और आपको थोड़ा ज्यादा stability मिलेगा अगर आप तीन pipe के साथ compare करते हैं तो तो यहाँ पे दिखिए इसको भी अगर आप angle या position चेंज करना चाते हैं तो वो कर पाएंगे यहाँ पे दिखिए जो lock है इसको थोड़ा loose कर देंगे तो इस तरह भी आप इसको use कर सकते हैं और इस तरह भी आप इसको use कर सकते हैं और भी आप angle चेंज करना चाते हैं तो इस तरह भी आप इसको use कर सकते हैं अलग-अलग पोजिशन पे एंगिल पे आप इसको रखके यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप इस प्रडॉट को खरीदना चाते हैं तो उसका बाइ लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए इस वीडियो को शेर भी कीजिए अगर आप इस चनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सकाइब बटन ये उसे भी प्रस कर दीजिए पास में जो घंटी बटने बेल आइकन हैं उसे भी दबा दीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ तुरांत आप तक नोट्सिवेशन आ जाएगा अगर आप कुछ कॉमेंट करना चाते हैं तो नीचे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट भी कर सकते हैं तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई आपका दिन सुभ हो स्टे सेफ एंड स्टे हैल्दी